साथियों, करनाटरक को विकास की नई उचाई पर ले जाने के लिए आवश है कि यहां की आवशक्ताओं को पूरा करने वाले फैसले लिए जाए और यहां के लोगों की जरुवत के हिसाब से कार्य किये जाए बैंगलूरू के लोगों की कही एक बड़ी परिशानी की बात करूँ तो उसके समाधान की सुरुवात हाल में प्रस्तूत की एक बजेट में हो चुकी है भाई और महनों बहुत जल्द बैंगलूरू में 17,000 करोड रुपयों की 17,000 करोड रुपयों की लागत से 160 किलोमिटर लंबे सबर्बन रेलिवे नेटवर्क पर काम शुरू हो जाएगा और हमारे रेल मंत्री यहां बैट रहे हैं 17,000 करोड रुपयों की नए सबर्बन नेटवर्क में 28 स्टेशनों का नर्मार किया जाएगा इससे सहर के 15,000,000 करोड रुपयों को फाइदा होगा सहर के लोगों को जाम से होने वाली परेशानी तो कम होगी ही यहां के परियावरन की भी रक्षा होगी